Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इस वीडियो में हम 2 मार्क्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं चैप्टर नंबर 6 ट्रिग्नोमेट्री का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन आप देख रहे हो ये आया है जुलाई 2019 में आया था मतलब, और इसमें लिखा क्या कि अगर कॉस थीटा का वैल्यू फाइव अपॉन थर्टीन है तो आप फाइंड आउट करिए साइन थीटा का वैल्यू। तो देखिए इसको सॉल्व करना है अगर आपको, तो आपके पास एक मेथड ट्रायंगल वाला मेथड है, ये वाला, जहाँ पे हमने 6.1 देखा था, फर्स्ट ही क्वेश्चन था। साइन थीटा का वैल्यू दिया है, कॉस टेन पूछा है, और भी पूछता तो भी चलता था। तो आपने किया था ट्रायंगल मेथड से, ईजी भी लग सकता आपको, लेकिन लेंदी हो जाएगा स्टूडेंट्स। एक ही चीज़ फाइंड आउट करना रहेगा, जैसे अभी के क्वेश्चन में था, तो आप इतना बड़ा प्रोसेस क्यों करोगे। तो इससे बेस्ट प्रोसेस जो है, इससे बेस्ट जो मेथड है वो आइडेंटिटी वाला है, मतलब फॉर्मूले वाला मेथड। अब अगर फॉर्मूला बोला जाए तो आप टेंशन मत लीजिए स्टूडेंट्स, क्योंकि फॉर्मूला को ईजी बनाने का जो मेथड है वो है आपके इसी लेसन में। आप उसको एक बार ट्राई करिए स्टूडेंट्स, और फॉर्मूले से आपको अच्छा ही रहेगा, क्योंकि ज़्यादातर फॉर्मूले ही अप्लाई करेंगे तो अच्छा रहता है। तो फॉर्मूले कौन सा अप्लाई करोगे? देखिए अगर देखा जाए तो इतने फॉर्मूले अगर आप याद रखते हो तो आपके लिए ये ऐसे सम्स को सॉल्व करना ईजी है। जैसे चलिए ये रखा है यहाँ पे, हम शुरू करते हैं। पहले लिखते सोल्यूशन, और आपको जो दिया है कॉस थीटा, चलिए वो लिखेंगे नहीं, लेकिन आपको दिया क्या है कॉस थीटा फाइव पॉइंट थर्टीन, आपसे पूछा क्या है साइन थीटा। तो आपको करना क्या है कि आपको ऐसा कोई फॉर्मूला समझना है जिसके अंदर साइन थीटा और कॉस थीटा रहे। Sine theta cos theta tan theta ये छोड़ दीजिए, सिर्फ ये दो चीज़ रहे। यहाँ पे भी नहीं है, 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 यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, देखिए साइन थीटा कॉस थीटा। तो साइन और कॉस सिर्फ ये दो ही चीज़ रहेगा, और उसमें से एक का वैल्यू आपके पास रहेगा तो दूसरे का आपको मिलना ही है। तो ये फॉर्मूला आप यूज़ करोगे। फॉर्मूले को यूज़ करने को आइडेंटिटी मेथड बोला जाता है स्टूडेंट्स। तो चलिए हम सॉल्यूशन में डायरेक्टली ऐसा लिखेंगे कि साइन square theta plus cos square theta, या पहले लिख के बता देंगे कि कॉस थीटा आपको क्या दिया है। तो आप यहाँ पे लिखते हो कि cos theta is equal to five upon thirteen. फिर आप फॉर्मूला लिख देते हो कि sine square theta plus cos square theta is equal to one, ये वाला फॉर्मूला। अब इसमें आप क्या करोगे, जहाँ पे कॉस थीटा है, कॉस स्क्वायर थीटा, उसमें कॉस थीटा का जो वैल्यू फाइव अपॉन थर्टीन है वो यहाँ पे लिख दो, या आप ऐसा कर सकते हो पहले इसको वहाँ पे भेज दो, उसके बाद आप अप्लाई करो, वो भी चलेगा। तो वैसे ही कर लेते हैं। तो हम ऐसा लिखते हैं therefore sine square theta is equal to ये वाला चीज़ लिखा, फिर ये वन रहेगा और ये प्लस कॉस स्क्वायर थीटा वहाँ पे जाएगा तो माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पे वन लिखा है और plus cos square theta left side से राइट साइड में गया तो बन गया माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। तो इसी से आपने ये वाला फॉर्मूला बनाया। अब यहाँ पे आप अप्लाई करिए इसका वैल्यू, यहाँ पे इसका वैल्यू पुट करिए, तो which is equal to one minus cos theta का फाइव अपॉन थर्टीन है, फाइव अपॉन थर्टीन, लेकिन ये कॉस स्क्वायर है तो आपको यहाँ पे स्क्वायर लिखना पड़ेगा।
अब ये वन सेम रहेगा, माइनस फाइव का भी स्क्वायर करना पड़ेगा थर्टीन का, तो फाइव का स्क्वायर आपको मिलेगा ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टीन का स्क्वायर आपको मिल जाएगा वन सिक्सटी नाइन। अब क्या होगा, अब आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा, तो इक्वल का साइन लिखा है यहाँ पे, वन को वन सिक्सटी नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वो मिलेगा आपको वन सिक्सटी नाइन, फिर ये माइनस लिखेंगे और ट्वेंटी फाइव को यहाँ वाले डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जो वन है, तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ार ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी फाइव, फिर the whole divided by one into one sixty nine, तो वन सिक्सटी नाइन आ जाएगा। फिर which is equal to one sixty nine में से ट्वेंटी फाइव अगर आप माइनस करोगे तो आपको मिलेगा वन फोर्टी फोर और नीचे है वन सिक्सटी नाइन। अब ये जो वैल्यू मिला है आपको, ये साइन थीटा का वैल्यू नहीं मिला है जो आपसे पूछा है, आपको मिला है साइन स्क्वायर थीटा। तो देयरफॉर साइन थीटा क्या हो जाएगा, अगर आपको साइन स्क्वायर थीटा से साइन थीटा चाहिए तो आपको इसका स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा। तो आप ऐसा लिखोगे square root of one forty four upon one sixty nine which is equal to one forty four का ट्वेल्व हो जाएगा और वन सिक्सटी नाइन का थर्टीन हो जाएगा। तो देयरफॉर साइन थीटा आपको मिल गया। तो चलिए अब फर्स्ट क्वेश्चन हो गया, इसके बाद वाला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद जो क्वेश्चन है वो आया है दो बार, मार्च 2019 में भी आया है और मार्च 2020 में भी आया है। और क्या लिखा देखिए, if sec theta is twenty five upon seven find the value of tan theta. लेकिन इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक एक्टिविटी कंप्लीट करना है, मतलब सॉल्व नहीं करना है। सॉल्व भी करना होता तो जैसे पीछे किया वैसे करेंगे, लेकिन एक्टिविटी दिया तो एक्टिविटी आपको सॉल्व करना है। और आपको दो, आपको ध्यान देना है कि दो बार ये पूछा गया है, तो तीसरी बार पूछा जाएगा ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सम्स किस तरह है ये इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे टाइप के सम्स आपको सॉल्व करना पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये आइडेंटिटी मेथड ही यहाँ पे दिखाई दे रहा है, फॉर्मूला वाला मेथड। तो ट्रायंगल मेथड पे ही ज़्यादा डिपेंड मत रहिए, फॉर्मूला मेथड या आइडेंटिटी मेथड ज़रूर आप अच्छे से सीखिए, उसको अच्छे से करिए। चलिए इसको सॉल्व करेंगे। फॉर्मूले से आपको बताओ, ये फॉर्मूला था आपका। अब यहाँ पे जो one plus tan square theta is equal to sec square theta लिखा है वो यहाँ से लिखा है। देखिए इससे, इसके ऊपर दो फॉर्मूला आप बना सकते हो, मैंने आपको बोला था। जैसे देखिए सेक स्क्वायर थीटा को अगर आप यहीं पे रखते हो और इसको वहाँ पे भेजते हो माइनस टेन स्क्वायर थीटा को, तो वहाँ पे जाके प्लस हो जाएगा, तो वहाँ पे दिखेगा आपको one plus tan square theta जो यहाँ पे दिख रहा है, और इस तरफ बच रहेगा सेक स्क्वायर थीटा जो यहाँ पे दिख रहा है, उल्टा लिखा है तो वो चलता है स्टूडेंट्स। तो चलिए ये स्टेप आपको समझा। अब यहाँ पे क्या लिखा, देयरफॉर वन को वन को वन लिखा, टेन स्क्वायर थीटा को टेन स्क्वायर थीटा लिखा, which is equal to sec square theta के प्लेस पे सेक थीटा का जो वैल्यू था ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन, जैसे इसके जस्ट पहले सम्स में किया वो लिखा ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन, लेकिन स्क्वायर नहीं लिखा है यहाँ पे और उसके जगह पे बॉक्स रखा है। तो सेक थीटा का वैल्यू लिख दिया ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन, लेकिन स्क्वायर नहीं लिखा है, तो आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर लिखना है स्टूडेंट्स। तो पहला ये बॉक्स फिल हुआ।
फिर नीचे अगर आते हैं तो अब आपको क्या दिखाई दे रहा है, आपको दिख रहा है इक्वल के पहले टेन स्क्वायर थीटा, मतलब ये, मतलब ये वन भी नहीं दिख रहा है, तो ये वन इसका मतलब उस तरफ गया रहेगा। तो ये वन का जो साइन है यहाँ पे प्लस है और ये जब उस तरफ जाएगा तो माइनस होएगा, तो ये माइनस आपको दिख रहा है, तो यहाँ पे वन आएगा। और ये जो चीज़ है ये आप देख रहे हो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर आपको सिक्स ट्वेंटी फाइव मिला है, सेवन का स्क्वायर आपको फोर्टी नाइन मिला है। तो इसका मतलब है कि इसका सोल्यूशन यहाँ पे लिखा हुआ है और आगे माइनस लिखा है और इसके लेफ्ट साइड में टेन स्क्वायर थीटा लिखा है, इसका मतलब इसको हटाया है और ये प्लस वन था उस तरफ गया तो माइनस वन हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, मतलब आपको यहाँ पे वन लिखना है। फिर यहाँ पे आ जाते हैं, अब यहाँ पे six twenty five upon forty nine minus one लिखा है, इसके डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो वन है, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होएगा स्टूडेंट, जैसे इसके पहले वाले सम्स में किया था आपने, मतलब देखा था। तो सिक्स ट्वेंटी फाइव वन ज़ा सिक्स ट्वेंटी फाइव, फिर माइनस वन फोर्टी नाइन ज़ा फोर्टी नाइन, फिर अपॉन फोर्टी नाइन वन ज़ा फोर्टी नाइन, तो ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन है। उसके बाद ये फोर्टी नाइन यहाँ पे रखा हुआ है, सिक्स ट्वेंटी फाइव में से फोर्टी नाइन माइनस करके जो आएगा वो आपको यहाँ पे लिखना है, तो वो आपको मिलेगा फाइव सेवेंटी सिक्स। तो five seventy six upon forty nine जो वैल्यू है वो वैल्यू आपको मिला है टेन स्क्वायर थीटा का। तो टेन थीटा के लिए आपको क्या मिलेगा, और रीज़न यहाँ पे अगर लिखा है कि बाई टेकिंग स्क्वायर रूट, तो इसका मतलब है कि फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट लिखा है सेवन, तो फाइव सेवेंटी सिक्स का स्क्वायर रूट आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। अभी सिक्स ट्वेंटी फाइव से थोड़ा ही तो कम है फाइव सेवेंटी सिक्स, तो इसका मतलब है कि अगर ये ट्वेंटी फाइव है तो इसका स्क्वायर रूट ट्वेंटी फाइव से कम रहेगा। अब ट्वेंटी फाइव से कम आपके पास twenty four, twenty three, twenty two सब आ रहा है, लेकिन आपको लास्ट में सिक्स चाहिए स्टूडेंट्स। तो टू टू ज़ा फोर होता है, ये कैंसिल, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, ये भी कैंसिल, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है, तो सिक्स आपको दिखाई दे रहा है। तो ये आप ट्राई कर सकते हो अगर आपको नहीं मालूम है तो, और अगर आप पहले से जानते हो तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो क्योंकि इसका स्क्वायर रूट ट्वेंटी फोर है, तो twenty four upon seven tan theta का वैल्यू मिलता है। तो इस तरीके का एक्टिविटी पूछा जा सकता है फिर से वैल्यूज़ चेंज करके, और क्योंकि दो बार पूछा था स्टूडेंट्स। तो इस टाइप के सम्स हम अभी और भी देखने वाले हैं जो बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा, लेकिन अगर आप, अ, करते हो तो आपका प्रैक्टिस अच्छा हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं इसके बाद। तो चलिए अब जो क्वेश्चन है आइडेंटिटी मेथड से ही करेंगे, फॉर्मूले मेथड से करेंगे। क्या लिखा कि अगर sine theta sixty upon sixty one है देन फाइंड कॉस थीटा और टेन थीटा। तो चलिए ये फॉर्मूला हम लेंगे और शुरू करेंगे। तो चलिए लिखते हैं सोल्यूशन, और फिर से आपको बता रहा हूँ कि साइन थीटा का वैल्यू देने के बाद आपसे दो चीज़ें पूछा है, कॉस थीटा और टेन थीटा। तो एक बार साइन के साथ कॉस समझिए और वो ढूंढिए, और फिर उसके बाद टेन, साइन और कॉस इन तीनों को मिला के ढूंढिए। तो साइन के साथ अगर कॉस देखेंगे तो फिर से आपको यही याद आना चाहिए, sine square theta cos square theta. तो इन दोनों को यूज़ करके आप कॉस थीटा का वैल्यू निकाल सकते हो। उसके बाद जब कॉस थीटा का मिलेगा उसके बाद टेन थीटा किस तरह फाइंड आउट करेंगे वो देखेंगे। तो चलिए पहले ये करते हैं। तो एक बार वैल्यू लिख देते हैं यहाँ पे कि sine theta is equal to sixty upon sixty one.
फॉर्मूला लिखते हैं कि sine square theta, sine square theta plus cos square theta is equal to one. Capital small चलेगा स्टूडेंट्स, अगर आपको लग रहा है कि कैपिटल लिखा है तो स्मॉल ही लिखिए, वैसे स्मॉल ही लिखा जाता है, तो नहीं लिखोगे तो भी चल जाएगा, कैपिटल लिख दिए तो कोई रॉन्ग नहीं होगा। साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू आपके पास है, कॉस स्क्वायर का वैल्यू आपको मिलेगा, फिर आपको कॉस भी मिल सकता है। तो एक काम करते हैं, पहले कॉस थीटा को यहीं पे रखते हैं, मतलब कॉस स्क्वायर थीटा को, और इसको वहाँ पे भेज देते हैं। तो ऐसा हो जाएगा therefore cos square theta, cos square theta which is equal to, ये वन को सेम रखा और प्लस साइन स्क्वायर थीटा जब इधर आएगा तो माइनस साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, माइनस साइन स्क्वायर थीटा। अब देखिए, अब आपको ये वन को सेम लिखना है, माइनस को सेम लिखा है, साइन थीटा का वैल्यू आपके पास सिक्सटी अपॉन सिक्सटी वन है तो आपको लिखना है सिक्सटी अपॉन सिक्सटी वन, लेकिन ये साइन थीटा का वैल्यू था और ये साइन स्क्वायर थीटा है तो आपको इसका स्क्वायर करना है। तो सब मुझे यहाँ पे स्क्वायर लिख दिया। अब इसको दो बार मल्टीप्लाई कर लीजिए, इसको भी दो बार मल्टीप्लाई कर लीजिए, मतलब सिक्सटी का स्क्वायर निकालिए और सिक्सटी वन का स्क्वायर निकालिए। तो which is equal to one minus sixty का स्क्वायर सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और टू टाइम ज़ीरो है। सिक्सटी वन का आपको sixty one into sixty one solve करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, जो आपको मिलता है थ्री सेवन टू वन। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो which is equal to one को थ्री सेवन टू वन से आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा थ्री सेवन टू वन, फिर ये वाला माइनस, फिर थ्री सिक्स डबल ज़ीरो को आप यहाँ वाले वन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा थ्री सिक्स डबल ज़ीरो, फिर द होल अपॉन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करोगे तो आपको मिलेगा थ्री सेवन टू वन। उसके बाद देखिए थ्री सेवन टू वन में से थ्री सिक्स डबल ज़ीरो अगर आप माइनस करोगे तो आपको मिलेगा वन ट्वेंटी वन, क्योंकि सिर्फ वन ट्वेंटी वन ये ज़्यादा है, सिक्स हंड्रेड है और ये सेवन ट्वेंटी वन है। फिर the whole divided by three seven two one. तो ये जो वैल्यू आपको मिला है, ये वैल्यू आपको sine sorry cos square theta का मिला है। तो कॉस थीटा का वैल्यू निकालने के लिए स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा, तो आप लिखोगे therefore cos theta which is equal to square root of one twenty one upon three seven two one, तो which is equal to one twenty one का स्क्वायर रूट इलेवन है और three seven two one, three seven two one तो अभी आपने सिक्सटी वन को दो बार मल्टीप्लाई किया था, तो उसको वापस से रिस्टोर मतलब पीछे कर सकते हो आप, तो सिक्सटी वन आ जाएगा। सिक्सटी वन को टू टाइम मल्टीप्लाई करोगे तो आपको थ्री सेवन टू वन आएगा। तो ये आपको मिल गया कॉस थीटा का वैल्यू, तो ये चीज़ आपको मिल गया। अब आपको टेन थीटा फाइंड आउट करना है। तो चलिए अब कॉस थीटा का वैल्यू मिलने के बाद आपसे टेन थीटा पूछा है, तो टेन थीटा, कॉस थीटा और साइन थीटा इन तीनों को मिलाएंगे तो ये फॉर्मूला आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें टेन थीटा भी है, साइन थीटा भी है, कॉस थीटा भी है। बाकी जगह पे अगर आप देखोगे तो आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे टेन फाइंड आउट करना है अगर आप, तो आपके पास सेक होना चाहिए।
तो सेक थीटा आपके पास नहीं है, आप कॉस से सेक निकाल सकते हो पर ज़रूरत नहीं है। आप ये फॉर्मूला अगर यूज़ करोगे तो आपके लिए मतलब आपको जल्दी से आंसर मिल जाएगा। तो हम क्या करते हैं, ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ऐसा लिखते हैं कि tan theta, tan theta is equal to sine theta divide by cos theta. तो अब आप क्या करोगे, साइन थीटा के प्लेस पे साइन थीटा का वैल्यू सिक्सटी अपॉन सिक्सटी वन, तो सिक्सटी अपॉन सिक्सटी वन फिर the whole divided by cos theta के प्लेस पे कॉस थीटा का वैल्यू इलेवन अपॉन सिक्सटी वन, इलेवन अपॉन सिक्सटी वन। अब देखिए ऐसे केस में ना आप ये दोनों डिनोमिनेटर अगर सेम है तो आप कैंसिल कर सकते हो स्टूडेंट्स, तो आप इसको कैंसिल कर दीजिए और जो बचा वो आप लिखिए सिक्सटी अपॉन इलेवन, तो आपको मिला सिक्सटी अपॉन इलेवन और ये आपको टेन थीटा का वैल्यू मिल गया। तो चलिए इस टाइप के और भी सम्स देखते हैं सो that आप, आप परफेक्ट हो जाओ स्टूडेंट्स। चलिए इसके आगे भी देखते हैं। तो फिर से इसी टाइप का क्वेश्चन है कि इस बार आपको टेन थीटा का वैल्यू आपको दिया है फोर्टी अपॉन नाइन और आपसे बोला कि सेक थीटा फाइंड आउट करिए और कॉस थीटा फाइंड आउट करिए। तो बट ऑब्वियसली आपको फॉर्मूला ही यूज़ करना है, वही आपके लिए अच्छा भी रहेगा। तो चलिए सोल्यूशन लिखते हैं और इसको एक बार लिखते हैं, उसके बाद देखते हैं कौन सा फॉर्मूला आप यूज़ करोगे। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं tan theta which is equal to forty upon nine. और अब देखिए टेन थीटा आपके पास है वैल्यू और सेक थीटा आपको फाइंड आउट करना है और कॉस भी फाइंड आउट करना है। तो टेन और सेक को अगर आप मिलाओगे तो ये फॉर्मूला आपके लिए यूजफुल है, sec square theta minus tan square theta equals to one. अब अगर इसी पैटर्न में अगर आप याद करोगे, देखिए ये पैटर्न में किस तरह याद होगा ये भी मैंने ट्रिक में बताया स्टूडेंट्स। ट्रिक में आपसे ये पूरी चीज़ आसानी से आप लिख सकते हो, इसको कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। तो हम यही लिख देते हैं sec square theta minus tan square theta equals to one. उसके बाद हम देखते हैं टेन स्क्वायर थीटा को किस तरह फाइंड आउट करेंगे। तो चलिए एक बार लिखता हूँ ये चीज़, उसके बाद इसको चेंज करता हूँ। तो ये फॉर्मूले से आपको सेक का वैल्यू मिल जाएगा क्योंकि टेन का आपके पास है। तो यहाँ पे लिखते हैं sec square theta minus tan square theta which is equal to one. अब आप क्या करिए, इसके अंदर जो टेन थीटा का वैल्यू आपको दिया है वो इसके जगह पे पुट करिए। तो यहाँ पे सेक स्क्वायर थीटा रहेगा, सेक स्क्वायर थीटा, फिर आप माइनस लिखिए, टेन थीटा का वैल्यू आपके पास फोर्टी अपॉन नाइन है तो आप लिखिए फोर्टी अपॉन नाइन, और सिंस ये स्क्वायर है तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर करना पड़ेगा, फिर which is equal to one. फिर अब क्या करिए, फोर्टी का स्क्वायर और नाइन का स्क्वायर आप यहाँ पे सॉल्व करिए तो आपको मिलेगा therefore sec square theta minus forty का स्क्वायर फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और डबल जीरो आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड अपॉन नाइन का स्क्वायर एटी वन आ जाएगा और which is equal to one. अब ये minus sixteen hundred upon eighty one को जब आप उधर भेजोगे तो वो प्लस हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा सेक स्क्वायर थीटा, बाद में आप सेक थीटा फाइंड आउट कर सकते हो। तो चलिए हम यहाँ पे लिखेंगे therefore Sec square theta which is equal to इस तरफ का वन, राइट साइड का राइट पे, फिर इस तरफ से minus sixteen hundred upon eighty one जब ये साइड आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो plus sixteen hundred upon eighty one. और अब आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो वन इंटू एटी वन आपको मिलेगा eighty one plus sixteen hundred one ज़ा sixteen hundred upon eighty one one ज़ा, नीचे वन है स्टूडेंट्स, एटी वन वन ज़ा तो एटी वन। अब सिंप्लीफाई करिए, सिक्सटीन हंड्रेड और एटी वन को आप प्लस करोगे तो वन सिक्स एट वन आ जाएगा अपॉन एटी वन। और ये जो वैल्यू है ये सेक स्क्वायर थीटा का वैल्यू है, तो सेक स्क्वायर थीटा का वैल्यू आपको मिला है, लेकिन आपको सेक थीटा का वैल्यू चाहिए, तो आप लिखोगे therefore sec theta is equal to root के अंदर one six eight one upon eighty one. तो अब इसका स्क्वायर रूट चाहिए आपको, तो आपको एटी वन का स्क्वायर रूट मालूम है नाइन है, नाइन नाइन से एटी वन है, इसका नहीं मालूम है। तो सिक्सटीन हंड्रेड जो बना था वो फोर्टी का बना था और ये है सिक्सटीन एटी वन, तो इसका स्क्वायर रूट फोर्टी से ज़्यादा ही रहेगा। तो फोर्टी से ज़्यादा मतलब फोर्टी वन होगा, फोर्टी टू, फोर्टी थ्री ऐसे ही रहेगा। अब थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, लास्ट में आपको वन चाहिए। टू टू ज़ा फोर होता है, लास्ट में आपको वन चाहिए। वन वन ज़ा वन होता है, लास्ट में आपको वन चाहिए। तो इसका मतलब फोर्टी वन चांसेस है सिक्सटीन एट्टी वन का स्क्वायर रूट होने का। तो अगर आप मल्टीप्लाई करके चेक करते हो तो देखिए वन वन ज़ा वन, वन फोर ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो यहाँ पे हो रहा है देखिए one four plus four eight और सिक्स और वन, वन सिक्स एट वन आ रहा है। तो इस तरीके से आप आ, अपना माइंड यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी वन। तो देयरफॉर सेक थीटा आपको मिल गया स्टूडेंट्स। तो चलिए अब सेक थीटा मिलने के बाद अब आपको फाइंड आउट करना है कॉस थीटा। तो अब आपके पास अगर सेक थीटा का वैल्यू है, टेन थीटा का वैल्यू है और कॉस थीटा फाइंड आउट करना है, तो आपका जो फॉर्मूला होना चाहिए वो कॉस और सेक को मिला के होना चाहिए या कॉस और टेन को मिला के होना चाहिए। तो टेन के साथ तो कॉट है और टेन के साथ साइन अपॉन कॉस है और टेन के साथ सेक है। तो टेन सेक को तो मिला के आपने ये फाइंड आउट किया सेक थीटा का। अब आपको कॉस चाहिए, तो कॉस के साथ या तो सेक, कॉस के साथ या तो टेन, तो टेन के साथ तो कॉस नहीं था, तो कॉस के साथ सेक थीटा है क्या? तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, देखिए cos theta into sec theta equals to one. तो सॉरी सेक थीटा का वैल्यू आपके पास है, तो इसका मतलब है कॉस थीटा का वैल्यू आपको मिल जाएगा। तो ये फॉर्मूला आप यूज़ करोगे। तो चलिए ये फॉर्मूला हम यहाँ पे लिखते हैं, कौन सा, ये वाला कि cos theta into sec theta equals to one. तो यहाँ पे लिखते हैं कि cos theta into sec theta is equal to one. अब इसमें सेक थीटा के प्लेस पे आप लिख दीजिए क्या, फोर्टी वन अपॉन नाइन। तो ऐसा लिख सकते हैं हम कि cos theta multiply by sec theta के प्लेस पे लिखिए आप forty one upon nine which is equal to one.
देयरफॉर कॉस थीटा का वैल्यू आपको क्या मिलेगा, अब 41 अपॉन नाइन मल्टीप्लाई हुआ है इस तरफ, जब यहाँ पे जाएगा ना तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, आप ऐसा याद रखिए। मल्टीप्लिकेशन वाले में जो फ्रैक्शन होता है जब उस तरफ जाता है तो वो रेसिप्रोकल होता है, मतलब 41 अपॉन नाइन उस तरफ जाके उल्टा हो जाएगा नाइन अपॉन फोर्टी वन। तो हम लिखेंगे which is equal to one into nine upon forty one, तो which is equal to multiplication है तो आपको इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, तो वन नाइन ज़ा नाइन होगा और डिनोमिनेटर का forty one as it is रहेगा। तो ये मिल गया आपको कॉस थीटा का वैल्यू। तो चलिए अब आपको एक सम्स और करना है स्टूडेंट्स, सो that आपका प्रैक्टिस थोड़ा परफेक्ट हो जाए। उसके बाद आप खुद से सम्स सॉल्व करना चालू करोगे। इंपॉर्टेंट यही रहेगा कि आपको ये फॉर्मूला याद रखना है बस। तो ये भी आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं है स्टूडेंट्स, आप चाहो तो कर सकते हो। चलिए एक सम्स और देखते हैं। अब इस सम्स में आपको कॉट थीटा दिया है और आपसे कोसेक थीटा और साइन थीटा पूछा है। एग्जैक्टली इसके जैसा ही, इसके पहले वाले के जैसा यहाँ पे फॉर्मूला अगर आप देखोगे, या तो देखिए मैं आपको ट्राई करने के लिए बोलता हूँ स्टूडेंट्स, मैं करने वाला ही था लेकिन आप ट्राई करिए क्योंकि एग्जैक्टली जैसे पीछे सम्स है वैसा ही है sums. Cot theta twenty four upon seven है, कोसेक थीटा और साइन थीटा पूछा है। कॉट थीटा और कोसेक थीटा का रिलेशन यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि cosec square theta minus cot square theta equals to one. आपको यहाँ पे कोसेक स्क्वायर थीटा जैसा पीछे किया है, कॉट के प्लेस पे आपको लिखना पड़ेगा ट्वेंटी फोर अपॉन सेवन और उसका स्क्वायर फिर वहाँ पे भेजना पड़ेगा, आपको मिल जाएगा कोसेक थीटा का वैल्यू। जब आपको कोसेक थीटा मिलेगा तो साइन और कोसेक का जो रिलेशन है वो यहाँ पे है, जैसा इसके पहले वाले में कॉस और सेक का था। ईजी है स्टूडेंट्स, आप आराम से कर सकते हो इसको। मैं ये करने वाला था लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको देना चाहिए और आप ट्राई कर सकते हो इसको। प्लीज़ आप ट्राई करिए और इसका जो भी आंसर आएगा आप कमेंट्स में शेयर करिए, एक दूसरे के साथ समझिए तो आपको स-, समझ में आ जाएगा करेक्ट आंसर क्या है। तो चलिए आप ये सम्स करिए प्लीज़। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you very much.